हमारी आमाद्मी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है, दो राज्यों के अंदर है, अभी दस साल पुरानी पार्टी है, हमारी पार्टी को कुचलने में, खतम करने में, प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी, एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिये, एक साथ, अर्विन केजरीवा, मनीज सिसोदिया, संजे सिंग, सतिंदर जेन, बड़ी बड़ी पार्टीों के, अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं, पार्टी खतम हो जाती है, आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिया उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी निया ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते है उतना ये बढ़ती जाती है उत्हेसला ये बड़ती जाती हैं, ये क्रश करना चाहते हैं प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को," is जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं,"ुख कई लोग हमें भी जानते हैं, वो बाहर आखे तक आप कोचे आदर अमादमी पार्टी मुदीजी से जो होगा देश कहा देने वाली है 날ा वो खुद भी मांते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आमादमी पार्टी Toll가usop कुछल दिया जाए यह ताना शाहिए अगर उनको लगता है कि आम आदमी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो आप देश को भविश्य दो आज आपकी सरकार एक इंदर के अंदर आप देश के लिए काम करोगे आम आदमी प पार्टी को कुचल दो यह जनतंत्र नहीं है यह इस देश की जनता प्रतारित ही किया गया जिस तरह से प्रधान मंतरी मोदी जी ने आम आदमी पार्टी को प्रतारित करने की कोशिश किया मेरे को इन्होंने जेल भेज दिया प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं ने भरष्टाचार से लड़ रहा हूं देश के सबसे बड़े चोड उचक्के और डक्यातों को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे किमने सत्तर हजार करोड का इसने खोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल कर किसी को नहीं स्यंद्री किसी को मंत्री बना देते हैं और उनके सारे ED और CBI के मामले में मोधी जी को कहना जाता हूं. ब्रश्टा चार से अगर लडाई लडनी है तो केजरी वाल से सीखो. प्रधान मंत्री जी ब्रश्टा चार के खिलाफ लडाई केजरी वाल ने लड़ी है? 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक ओडियो मेरे पास किसी ने वाटसअप कर दिया उस ओडियो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से पांचलाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था, विपक्ष को नहीं पता था, अप लोगों को याद होगा, मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया, जेल बेज दिया था अपने मंत्री को, ये होती है भरश्टाचार के खिलाफ गड़ाई था, पंजाब के अंदर मेरा एक मं मंत्री ब्रश्टाचार में मिर को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है, वहां पे मान साब ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था, मीडिया को नहीं पता था, हमने अपने मंत्री को उफा के जेल में भेज लिया, तुम देश के सारे चोर उचके ड़केतों को अपन मैंडे के जुबान के उपर ओरा है, कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामल करके, और एड़ी और सीबिया के सारे केस उनके रफा रफा करने। केजری वाल को क्यों गिरिफतार किया, केजری वाल को गिर अफार करके उन्होंने एक मैसिज दिया है सारे देश को, कि एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधान मंत्री जी ने बहुत ही खतरना हुआ देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दो स्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निप्टा देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निपडाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इनों ने मनीज सिसोधिया को जेल बेज दिया, संजय सिंग को जेल बेज दिया, सतंदर जयन को जेल बेज दिया, केजरिवाल को जेल बेज दिया, हिमन सुरेन को जेल बेज दिया, मंता दीदी के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया, स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया, कैरला के सीम के पीछे पड़े हैं, अगर ये चुनाव पी जीत गए, मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर, थोड़े दिन के बाद मंता दीदी जेल में होंगी, तेजसभी आदफ जेल में होगा, स्ट अडवानी जी की राजनीती खतम कर दी, इनोंने मुर्ली मनवर जोशी की राजनीती खतम कर दी, सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरदेश का चुनाव जीत के दिया, इन लोगों ने, शिवराज सिंग चोहान ने, उसको मुख्यमंतरी ने बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी, वसंद्रा राजी की राजनीती खतम कर दी, डॉक्टर रमन सिंह की राजनीती खतम कर दी, अब अगला किसका नंबर है, योगी आदित्यनाद, अगर ये चिनाद जीत गए, मेर से लिखवालत दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत निवे फ्री बदन देंगे। जोगिया अधिबत नादगी राईजनीकी खदम परेंगे, उनको भी निप्टा देंगे। यही तानषाही है दोस्तों, one nation, one leader यह चाहते हैं, एक ही तानषाह इस देश के अंदर बचेगा, एक ही तानषाह इस देश के अंदर बचेगा। हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौके आए जब इस देश के ओपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तखता उखाड़ के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर कबजा करने की कोशिश की इस देश की जंता ने उसका तखता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंत्र खतम करना चाहता है, आज एक ताना शाह इस देश से लोक्षाही खतम करना चाहता है, मैं पूरे तन्मन धन से लड़ रहा हूं, संघर्श कर रहा हूं उस ताना शाह के खिलाफ, एक सो चानिस करोड़ लोगों का साथ चाहता हूं मैं खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन